अखाड़ा परिशत के अध्यक्ष नरेंद्र ग्री की मौत के मामली में जैसे जैसे CBI की जाँच आगे बढ़ रही है वैसे वैसे ही इस मामली में लगातार चौकाने वाले खुला से हो रही है हाला कि स्थाने लोग तो बागंबरी मठ की करोण की संपत्ती को ही नरेंद्र ग्री की मौत की वजह मान कर चल रही है दरसल बागंबरी गद्धी की संपत्ती प्रियागराज के अलावा दूसरे राज्यों में भी फैली हुई है जिसकी कीमत लगबग हजार करोग से अधिक बताई जा रही है प्रियागराज के रहने वाले मोहित मिश्रा और राधिशाम शुकुला की माने तो वो भी कई बार माहराजजी से मिल चुके हैं उनका मानना है कि महंत नरेंद्र ग्री कभी भी सुसाइट नहीं कर सकते करोणों की संपत्ती की वजह से ही महंत के खिलाफ कोई साजश जरूर हुई होगी है तो इनकी मित्व हमें संदिक दी दिखती है और आगे जाध चल रही है अब इसमें तो यह नहीं बोल सकते लेकिन इनके माट्स से ही ऐसा कुछ हो सकता है और बाकी जो चीज़ेंद्र इसमें इनकी मितु तो हमें संदिक दी नजर आ रही है पैसे की लालच में हो सकती है हो सकता है कि इनका अस्थान लेने के लिए इनके मट से ही ने किसी ना किसी ने ऐसा किया क्योंकि कोई महंत फासी लगा के अचानक तो मरता नहीं है और बाकी जो चीजे टीवी में दिखाई पढ़ रही है जो हम नूज रोज पढ़ रहे हैं उसमें ये नजर आता है कि इनकी हत्या तो संदिक दी बात है इसमें संदिक कुछ अपने ही उनके लोग ऐसा किये है पैसे का ही कुछ है कम जे कम इनकी संपत्ती साथ सो करोन रुपए की है जैसे की बड़े हनुमान जी है मट ही कम से हम दो सो करोन होता है इनके साथ संदिक कुछ हुई है आपको बता दें कि महिंत नरेंद्गरी 2004 में शिरी मट बागंबरी गदी के पीठा दीशुर बने थे इसके बाद उन्होंने मट से जोड़ी संपत्तियों पर नज़र रखनी शुरू कर दी मट की कुछ जमीनों को वेच कर भारत द्वाज पुरम में भववे भवन बनाय गया साथी संगम तट पर इस्थित लेटे हनुमान मंदरी का संचानन भी बागंबरी गदी के जरीय होता है जिसकी मासिक आमंदनी 15 से 20 लाख रुपई है लेकिन माग और कुम्भ मेलों के दोरान यही आमंदनी 40 से 50 लाख रुपई तक महीने हो जाती है बागंबरी मठ में कई महेंगी गाड़ियां भी खड़ी हुई है जिनकी कीमत करोनों की बताई जा रही है पिछले महीने की 20 सारी को अखाड़ा परिशत के अज्यक्स नरेंदगिरी की संदिक धालत में लाश मिली थी कि ये पूरा प्रक्टन जो है वो संपत्ति का भी हो सकता है अगर हम बागंबरी मठ की संपत्ति की बात करें तो इस मठ की संपत्ति है तकरीबन 200 करोड की संपत्ति बताई जा रही है साथी साथ बगंबरी मट की कई जमीने जो हैं वो प्रियागराज के साथ साथ अन जो जिले हैं वहाँ पर भी है अगर हम इनकी आमदनी की बात करें तो लेटे हुए हनवान मंदिर जो संगा मिस्सित है वहाँ पर भी जो चड़ावा आता है वो भी एक बड़ी आमदनी का स्रोथ है कि भी कहा जाता है कि 10 से 15 लाग महीनारी वहाँ से चड़ावा आता है और अगर माग मिला या कुम मिला हो तो 2 से 3 गुना चड़ावा बढ़ जाता है ऐसे में अगर हम इनकी संपत्ती और संपत्तियों की बात करें तो मद परदेश में भी बताई जा रही है साथी साथ कोशाम भी जिले में भी बताई जा रही है और प्रियागराज के चायदारा गंज हो शंकर गण हो वहाँ पर भी मटकी संपत्ती बताई जा रही है तो लोग ये भी क्यास लगा रहे हैं कि क्या पता कोई संपत्ती विवाद तो नहीं है क्योंकि हर चीज महंत नरेंगरी महराजी करते थे और उनी के ही निर्णे से ही सारी चीज जो है वो मठकी पूरी कियाती थी अब ये एक तरीके से जाँच का विशह है CBI की टीम पूरी जाँच कर रही है और अब देखना दिल्चस्प होगा कि जाँच में क्या निकल कर सामने आता है विडियो जनले स्ट पाद जयाए के साथ सई दासर विज़ा पंजाब के सी टीवी प्रियाग राच हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद